प्राचीन काल से भारत की किसान मौसम की जौनकारी के लिए तरह तरह के उपायों का ऐस्तिमाल करते चले आ रहे हैं गाउं के बड़े बुजुर्गों के अनुभवों से भी किसान मौसम की जौनकारी लेते हैं इसी तरह कानपूर महानगर के एक गाउं देटा में सिर्थ एक प्राजीन मंदर से किसान मौनसून आने का सटीक अनुमान लगा लेते हैं और उसी के अनुसार अपने घेतों में काम पर लग जाते हैं मंदर से हम लोगों को इतनी मदद मिलती है कि जैसे मान सुनानिस पहले हम लोग बहुआन अंदर जाते हैं बहुआन के पाश देखते हैं उपर छट से गर बुढ़ावान की होई तो उसी आसार से अनुमान लगाते हैं बुन्दा बांदी थोड़ी थी, तो उसी साफ से आज बारिज भी हुई है, आज मौसम बहुत अच्छा है, अलके पुल की बुन्दा बांदी हुई है, हमारे आँगे जो मांसून आना है, क्या लगता है, मंदिर ने जिस तरह के संकेत दिये हैं? मंदिर ने तो इस बार बड़ी बुनों का संकेत दिया, तो इस बार हो सकता भारी बारिश होगी। कितना पुराना मंदिर है, कितने वर्सों से हैं? इसकी तो गौवर्मेंट कारबन डेटी 4200 इशाफूर बताई जाती है, और बाहर की दिवारों की मुटाई है, वो 1883 वर्स बताई जाती है। इस मंदिर से 50 किलो मीटर की दाइरे में वर्षा का प्रभाव रहता है। इसके चलते 34 गाउं के किसान इससे फायदा उठाते चले आ रहे हैं। और जब मौनसून पूरी तरीके से इस मंदिर के आसपास के इलाकों में आ जाता है, तब इस मंदिर से पानी टपकना भी हो जाता है। आज इस मंदिर का महा तो क्या है। इस मंदिर के इस मंदिर के इस मंदिर के इस प्रकार के बंदें आती है। यह एक अपने में आशर लिए हुए। कितने बर्सों पुलाना है मंदिर? यह मंदिर बहुत ही युगों को राना है, इतना प्राचिनतम मंदिर जीवन थालत में हमारे भारत वर्स में कोई दूसरा मंदिर नहीं होगा। आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा कि शिंदू घाटी सब्वता काल के लोग प्रती चिन्नों के पूजा करते थी। वहीं लिखा है कि शिंदू घाटी सब्वता संसार के सबसे प्राचिनतम सब्वता है। देखते ही बता देंगे नहीं मूर्ति बहुती प्राचिनतम दूरलब है। 21 सदी के लोग शाय धी इस बात पर विश्वास कर पाएं। पर गाओं के लोगों के मताबिक ये सच है और इतना सच कि बड़े-बड़े वज्ञानिक भी चकरा जाएं। आग जहां विज्ञान के लिए मौसम की सटीग भविश्यवानी करपाना भी संबद नहीं है। वहीं ये प्राक्चीन मंदिर वारिश की इतनी सटीग भविश्यवानी करता है जिसके चलते किसान अपने काम करने लगते हैं। मैं इसी मंदिर के किनारे पैदा हुआ और सतर साल हो गए और मेरी तीन तीनिया गुजर गई। और इस मंदिर के मानसून का नाम सुरुवास से चला आया है क्योंकि इसमें वारिश जब वारिश का टाइम आ जाता था करीब तो इसमें बूनें और सीलन सब आने लगी। लोगों ने अनौन लगाया कि ये क्यों और जब इसके बाद वारिश उपर हो जाती है तो इसका बानी खतम हो जाता है। इस तरीके से ये धीरे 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 मानसून मंदिर कहने लगा और सारे लोग इसके उपर आस्था रखने लगी। बारिश का हम लोगों का संकेत करना या जनाई देना सब चीज जूंटी हो सकती मंदिर नहीं जूठा हो सकता इसका बड़ा विश्वास है छेत्रवासी गावासी और हम लोग आस्था में बैटे रहते हैं कि ये मंदिर कप तपकेगा तब बारिश हो संकेत तो चार महीने की बारिश ज्यादा जोरदारी तो नहीं बता रहा पर चार महीने बारिश होगी ज्यादा गहरी बारिश तो नहीं दिख रही और बारिश का टाइम आप आ चुका है साई 2-4 दिन में कुछ बारिश होगी आपको बता दें कि मौजूदा समय में भारत की आधी से ज्यादा हिस्सों में लोगों को अच्छी बारिश का इंपजार है तो वहीं ये मंदर इस बार अच्छी बारिश का अनुमान लगा रहा है वाकई आस्था विश्वास और परंपराओं वाले इस देश में आश्चर्यों की कमी नहीं है